हे गाइस, आज हम सतत विकास का अर्थ, स्वरूप और क्षेत्र के बारे में पढ़ते हैं, जो कि B P A G one seven four सतत विकास सब्जेक्ट का पहला चैप्टर है। इसमें दिया है, विकास के साहित्य में विकास की विकास की महत्वपूर्ण भूमिका और स्थान है। सतत विकास की विकसित, सतत विकास विकसित और विकासशील दोनों देशों में के विकास विशेषज्ञों, पर्यावरणवादियों और राष्ट्रीय नेताओं के बीच तर्क वितर्क और बातचीत का केंद्र केंद्र है। संयुक्त राष्ट्र और उसकी नई, उसकी एजेंसियों और कई अंतर्राष्ट्रीय संस्थान और आयोग और विश्व नेता सतत विकास के महत्व को समझते हैं। वे निर्णायक दृष्टिकोण के हैं जो वर्तमान जरूरतों को पूरा करने के लिए पृथ्वी के संसाधनों का मूल्य घटा रहे हैं। इसका मतलब बोला जा रहा है कि जो ये सतत विकास का जो भूमिका है, ये महत्वपूर्ण भूमिका है विकास के साहित्य में। और सतत विकास जो है, विकास विकसित और विकासशील दोनों देशों को विशेषज्ञ, परिवार पर्यावरणवादियों और राष्ट्रीय नेताओं के बीच तर्क वितर्क का केंद्र बना हुआ है। तो इसमें हम लोग ये भी देखना है कि क्या भविष्य की पीढ़ियों को और, और न केवल वर्तमान पीढ़ियों को उन पृथ्वी संसाधनों संसाधनों की आवश्यकता है और क्या और वे क्या उत्पादन करेंगे। अत्यधिक खेती, जंगलों का विनाश, आर्द्र भूमि को भरना, सभी कुछ जनसंख्या विस्फोट से चालित हो रहा है। यह अंततः उन्हें स्वयं नवीनीकृत करने के लिए तथाकथित नवी नवीकरणीय संसाधनों की क्षमता को नुकसान पहुँचा रहे हैं। ठीक है, तो वे आगे उत्पादन नहीं कर सकते हैं। एक निश्चित स्तर के परे वर्तमान में केवल अधिक प्राप्त करने की आकांक्षा भविष्य के लिए उत्पादन को कम कर देगी। जिन मूलभूत प्रश्नों का ध्यान इसमें बोला जा रहा है कि वे आगे निरंतर उत्पादन नहीं कर सकते हैं और एक निश्चित स्तर से परे जो अभी का जो केवल जो आकांक्षा भविष्य के लिए उत्पादन को कम कर देगी, ये चीज़ बोला जा रहा है। आगे देखते हैं हम, सतत विकास जून उन्नीस सौ जून उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील में आयोजित विका पर्यावरण और विकास पर राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन United Nations Conference on Environment and Development UNCED का एक प्रमुख केंद्रित विषय था। वैश्विक स्तर पर सतत विकास की उपलब्धि, जनसंख्या वृद्धि और प्रति व्यक्ति उपभोग के बढ़ते स्तर को ध्यान में रखते हुए विश्व समुदाय की सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक सिद्ध होने की संभावना रखती है। जैसा कि बोला जा रहा है कि विश्व पर्यावरण और विकास पर आयोग ने देखा जलवायु परिवर्तन, ओजोन रिक्तीकरण और प्रजातियों की हानि जैसी वैश्विक कठिनाइयों के अतिरिक्त दबाव दबाव के बीच सतत विकास को प्राप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। ग्रीन हाउस गैस जो है वो निरंतर निर्माण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन द्वारा ओजोन रिक्तीकरण, ओजोन का जो कमी हो रहा है उसके बारे में बात किया जा रहा है, और निवास स्थान की अधोगति के माध्यम से प्रजातियों के नुकसान की निरंतरता विकासशील देशों को कम प्रभावित नहीं करती है, जो कि पश्चिमी औद्योगिकृत राज्य है। ऊर्जा के चले ऊर्जा के चले रहे अतिरिक्त उपयोग इन कठिनाइयों को और बढ़ाते हैं और साथ ही वैश्विक जनसंख्या तेज़ी से बढ़ रही है। ये समस्याएँ इतनी बढ़ गई है कि पर्यावरण के संकट के आने के कारण, संकट के कारण अपनी भूमि से निष्कासित लोगों को पर्यावरणीय शरणार्थी एनवायरमेंटल रिफ्यूजीज कहा गया है। ठीक है, इस शब्द को वास्तव में मातृभूमि से वंचित लोगों का वर्णन वर्णन करने के लिए तैयार किया गया है। स्थिति के अधिक निराशावादी पर्यवेक्षकों में से कुछ ने गर्मजोशी से कहा कि पर्यावरणीय गिरावट से सामाजिक अर्थव्यवस्था अव्यवस्था social dislocation from environmental degradation इक्कीसवीं शताब्दी की प्रथम तिमाही में साठ मिलियन से अधिक, साठ मिलियन से अधिक पर्यावरणीय शरणार्थियों ने के अनुमानों के साथ सबसे खतरनाक घटनाओं में से एक हो सकती है। ठीक है, इसके बाद एक पॉइंट ये है ध्यान देने लायक, सतत विकास के समर्थकों का तर्क है कि यह समग्र सततता में सुधार के लिए एक संदर्भ प्रदान करते हैं जहां अग्रणी हरित विकास प्राप्त करने योग्य है। इसमें आज इस नेक्स्ट है सतत विकास का अर्थ। सतत विकास का अर्थ में हम लोग पॉइंट देखते हैं। 1970 के दशक में 1970 के दशक के आरंभ में सतत विकास शब्द संभवतः बरा बारबरा वार्ड लेडी जैक्सन द्वारा अंकित किया गया था, जो पर्यावरण और विकास के राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय संस्थान की संस्थापक थी। सतत विकास व्यापक रूप से लोगों, उनकी आर्थिक और सामाजिक भलाई और एक दूसरे के साथ अपने रिश्तों में समानता के विषय में है। उस संदर्भ में जहां पर्यावरण समाज के असंतुलन से आर्थिक और सामाजिक सततता को खतरनाक सततता को खतरा हो सकता है। इसमें एक पॉइंट ये है कि सतत विकास की सतत विकास की अवधारणा की विरासत का शीर्षक हमारा सामूहिक भविष्य के लिए पर्यावरण और विकास पर विश्व आयोग की report report of the World Commission on Environment and Development entitled Our Common Future को जिम्मेदार ठहराया गया है, जो इसे विकास के रूप में परिभाषित करते हुए कहता है कि भविष्य की पीढ़ियों को, भविष्य की पीढ़ियों की योग्यता से समझौता किए बिना वर्तमान की ज़रूरतों को पूरा करना आवश्यक है, ठीक है। इस प्रकार यह मानव की पीढ़ियों के भीतर न्याय संगतता और अंतर पीढ़ीगत न्याय संगतता की अनिवार्यता को भी पूरा करने का प्रयास करता है। सतत विकास का वह सतत विकास वह विकास है जो वर्तमान और भावी पीढ़ी के कल्याण की आवश्यकताओं को पूरा करता है। यह सततता के मुद्दों और विशेष रूप से संरचनात्मक परिवर्तनों पर ध्यान केंद्रित करते हुए लंबी अवधि में विकास के साथ संबंधित है, जो राज्यों के गुणात्मक रूप से अलग अलग विशेषताओं पर, विशेषताओं या विचार के अंतर्गत प्रणाली के व्यवहार के परिणाम स्वरूप परिवर्तित होता है। आशीष कोठारी ने एक चीज़ कहा था। आशीष कोठारी जो 1993 में 1993 का कथन है कि वर्तमान में परिभाषित सतत विकास की परिभाषा अंतरपीढ़ीगत अंतर्जीवी असमानता की सततता को पर्याप्त रूप से संबोधित नहीं करती है और इसलिए खुशी, समानता, न्याय और शांति के विशाल मानवीय लक्षणों के दृष्टिकोण से स्वीकार नहीं है।